मौसम में बदलाव के साथ ही त्वचा पर इंफेक्शन होने की आशंका बढ़ जाती है। ऐसे में गर्मियों में त्वचा को विशेष देखभाल की जरूरत होती है। चिलचिलाती धूप और धूल भरी हवा से त्वचा की नमी खत्म हो जाती है, जिससे त्वचा शुष्क और मुरझाई सी बेजान हो जाती है। ऐसे मौसम में घर से बाहर निकलने पर कई सावधानियां बरतने की जरूरत होती है। आज हमारे साथ है डॉक्टर संजय मित्तल, जो बता रहे हैं गर्मियों के मौसम में अपनी त्वचा की देखभाल कैसे करें और क्या-क्या सावधानियां बरतें। आइए जानते हैं।
डॉक्टर साहब, गर्मियाँ स्टार्ट हो गई है, काफ़ी समय से जो गर्मियों के जो रोग हो रहे हैं स्टार्ट हो रहे हैं, ये क्या संभावना होती है यहाँ पे गर्मियों में जो रोग स्टार्ट होते हैं? जो
गर्मियों की कारण से पसीने, अत्यधिक पसीने से, अत्यधिक उमस से फंगल इन्फेक्शन के बहुत चांसेस होते हैं। अभी हमारे रूटीन ओपीडी में 50% पेशेंट फंगल इन्फेक्शन से ग्रसित आ रहे हैं, क्योंकि इस गर्मी के सीजन में अत्यधिक पसीने से, उमस से, गर्मी से जो फोल्ड्स हैं, skin के फोल्ड्स हैं, जैसे एक्जिला रीजन है, अंदर थाइज के पास में जो रीजन है, उसमें फंगस का संक्रमण हो जाता है। और एक बार फंगस का संक्रमण होने की वजह से अगर एक व्यक्ति को घर में फंगस का संक्रमण हो गया है तो वो परिवार के सभी सदस्यों को हो जाएगा।
अभी इस समय ये फंगस इन्फेक्शन बहुत ही ज़्यादा देखने को आ रहा है और रूटीन मेडिसिन्स भी इसमें कारगर साबित नहीं हो रही है। इस फंगस इन्फेक्शन के लिए मैं मरीजों को ये बताना चाहूँगा कि इसमें कोई भी दवाई अपने आप से ही मेडिकल स्टोर से वो ना लें, क्योंकि ऐसा करने से फंगल इन्फेक्शन काफ़ी बढ़ रहा है और उसका प्रॉपर इलाज भी नहीं हो पा रहा है इस बारे। और दूसरा, इस गर्मी के सीज़न में घमौरियाँ भी एक बहुत बड़ा इशू है। फुंसियाँ, बॉयल, पायोडर्मा ये भी काफ़ी बड़ा इशू है जो इस समय देखने को आ रहा है। बच्चों को काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसमें फुंसी हो जाती है, दर्द होता है, मवाद बन जाती है और घमौरियों में पूरे शरीर पे जलन होती है और खुजली चलती है। तो उसके लिए मरीज़ को ये सलाह दी जाती है कि वो दिन में 2 बार नहाएं, सूती कपड़े पहने और गर्मी के अंदर बाहर कम से कम निकले। बहुत ज़रूरी हो तो छाता लेकर निकलें या फिर सनस्क्रीन लगा के निकलें, ताकि गर्मी का जो प्रभाव है वो कम से कम हो।
डॉक्टर साहब, इसमें खान पान का क्या विशेष रहता है गर्मियों के दिनों में?
गर्मियों के दिनों में खान पान का ये महत्व रहता है कि गर्मियों के कारण से जो गर्मी का असर कम करने के लिए अपने को ठंडी वस्तुओं का, ठंडी चीज़ों का, पेय पदार्थ, ठंडे पेय पदार्थों का सेवन करना चाहिए। गर्म चीज़ें, मसाले वाली चीज़ें, फास्ट फूड, जंक फूड इत्यादि चीज़ों का कम सेवन करना चाहिए, क्योंकि एक तो ये वैसे भी सेहत के लिए नुकसानदायक है और गर्मी के कारण होने वाले इन्फेक्शन में भी इनका प्रभाव रहता है, ये बढ़ाती हैं उन बीमारियों को। इसलिए ठंडे पेय पदार्थ जैसे घर पे बने हुए जूस हैं और आइसक्रीम वगैरह भी अगर खा सकते हैं। घर में भी ठंडे बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पिएं, पर ठंडा पानी पिएं, मटके का पानी पिएं, जिससे गर्मी का प्रभाव कम से कम रहे। मार्केट में बहुत तरह के नामों से body lotion, moisturising lotion, sunscreen बहुत सारे मिल रहे हैं, पर मेरा ये मानना है कि बिना किसी डर्मेटोलॉजिस्ट के या डॉक्टर की सलाह के कुछ भी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से एलर्जी डर्मेटाइटिस होने के चांसेस काफ़ी मात्रा में रहते हैं। पेशेंट्स हमारे पास में कुछ सनस्क्रीन, कुछ लोशन लगा के आते हैं, कुछ कॉस्मेटिक चेहरे पे यूज़ करके आते हैं, जिसके बाद में उनके चेहरे पे दाने दाने, एलर्जी, रेडनेस काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। इसलिए मेरी सलाह है कि बिना किसी को गाइडेंस के, बिना किसी को दिखाए वो अपने आप से कोई भी दवाई या लोशन ना लगाएं। सर, इस समय जो लाल चकत्ते और जो खुजली वाला जो कारण है वो है फंगल इन्फेक्शन। जैसे मैंने बताया कि फंगल इन्फेक्शन इस समय बहुत ज़्यादा हो रहा है। इस समय फंगल इन्फेक्शन को ठीक होने में लगभग 3 से 4 महीने लग रहे हैं, क्योंकि पेशेंट शुरुआत में आता है, 10 दिन दवाई लेता है, उसको इम्प्रूवमेंट आ जाता है, वो अपने आप से दवाई डिसकंटिन्यू कर देता है, बंद कर देता है। मेरी मरीजों से राय है, जिनको भी फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, जिनको भी गोल गोल चकत्ते, लाल चकत्ते, खुजली वाले चकत्ते देखने को मिल रहे हैं, वो विशेष रूप से गंभीरता से लें इस बीमारी को और अपना इलाज स्किन स्पेशलिस्ट को, डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाकर पूरा कराएं। और घर में भी और किसी व्यक्ति को ये बीमारी हो रही है तो उनका भी ट्रीटमेंट कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक से दूसरे को फैलता है। इसमें कुछ सावधानी भी रखनी होती है। प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट लेंगे तो इसका इलाज पूर्ण रूप से संभव है।
डॉक्टर साहब, आजकल जो दिनचर्या है मॉर्निंग पे और इवनिंग तक की, तो क्या होनी चाहिए जिससे इन त्वचा के जो संबंधित रोग है वो कम से कम हो?
इसमें त्वचा से संबंधित रोग कम से कम हो, इसके लिए मेरा ये मानना है कि एक तो उमस और गर्मी के वातावरण में मरीज कम से कम जाए, व्यक्ति कम से कम जाए, क्योंकि skin की जो ज़्यादातर बीमारियां हैं ज़्यादा गर्मी ज़्यादा पसीने की वजह से ज़्यादा होती है। और चाहे वो फंगल इन्फेक्शन हो चाहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, और धूप में जाने से चेहरे पे काले दाग हो जाते हैं, तो धूप में जाने का बचाव रखने के लिए सनस्क्रीन का उपयोग करें। स्विमिंग पूल में जाने से पहले भी सनस्क्रीन का उपयोग करें, क्योंकि स्विमिंग पूल पे भी इस समय ये जो गर्मी का सीजन आ रहा है उससे टैनिंग हो जाती है, पिगमेंटेशन हो जाता है, पूरे बॉडी पे टैन हो जाता है। उसके लिए सनस्क्रीन का प्रयोग करें, ठंडी पदार्थों का सेवन करें, ठंडे तरल पदार्थों का सेवन करें और गर्मी का बचाव रखें। खाने पीने में मिर्ची वाली चीज़ें, गर्म चीज़ें का कम से कम सेवन करें।
डॉक्टर साहब, skin की जो प्रॉब्लम होती है इसकी आधुनिक जो मशीन है उसका भी प्रयोग होता है क्या?
विभिन्न प्रकार के लेजर मशीन भी हैं, जैसे डायोड लेजर जो कि अनचाहे बालों को ख़त्म करने की मशीन है। इसमें हर 1-1.5 महीने से एक सेटिंग होती है, 7 से 8 बार कम से कम ये सेशन करने पड़ते हैं। इसे डायोड लेजर मशीन से अनचाहे बालों को उठाने की मशीन कही जाती है। दूसरी मशीन होती है क्वी स्विच Nd:YAG laser machine. इससे जो दाग धब्बे हैं चेहरे पे, अनइवन skin टोन है, उसको ठीक करने के लिए सेशंस होते हैं, सिटिंग्स होती है। 4-5 सेशन के बाद में skin काफ़ी यंग, काफ़ी इवन skin टोन वाली हो जाती है, काफ़ी अच्छी चमक दमक वाली skin हो जाती है। तीसरी मशीन है फ्रैक्शनल CO2 laser. इसमें क्या है, एक्नी के स्कार्स, खड्डे, चिकन पॉक्स की वजह से जो स्कार है, ओपन पोर्स है, उसकी सेशंस होते हैं। इसमें भी हर महीने 2 महीने से एक सेशन होते हैं, 4-5 बार सेशन होते हैं।
अगर यह वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे भी हम इसी तरह के वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे।